नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं दांतों में गैप वाले लोगों में होती है ये खूबियां और कहलाते हैं खास। क्या आप में भी है ये खूबियां? आइए इसी बारे में आज हम सभी जानते हैं। आपके आसपास कुछ लोग तो ऐसे ज़रूर होंगे जिनके दांतों में गैप होगा। दांतों में गैप यूं ही नहीं होता है। दांतों में गैप एक इंसान के स्वभाव के बारे में बहुत कुछ बताता है। यह उस व्यक्ति के जीवन से जुड़े हुए कई राजों को खोल सकता है। समुद्र शास्त्र के अनुसार दांतों में गैप वाले व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होते हैं। उनमें कुछ ऐसी खूबियां होती हैं जो उन्हें दूसरों से अलग करती हैं। समुद्र शास्त्र में व्यक्ति के शरीर के अंगों और व्यवहार से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जिन्हें जानकर आप भी भविष्य का भी अनुमान लगा सकते हैं। इन बातों से आप व्यक्ति के स्वभाव का भी पता लगा सकते हैं। समुद्र शास्त्र का अध्ययन करके आप उनके बारे में विस्तार से जान सकते हैं। आज हम आपको उन लोगों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके दांतों में गैप होता है। समुद्र शास्त्र के अनुसार जानिए ऐसे लोगों से जुड़े हुए कुछ खास बातें। दांतों में गैप वाले लोगों में होती हैं कुछ एक विशेषताएं। जिन लोगों के दांतों में गैप होता है वह अपने कैरियर में बहुत सफल होते हैं। वह चाहे जो भी कैरियर चुन लें उनमें उन्हें सफलता मिलती है। ये लोग एक सफल मुकाम पर पहुंचकर ही रहते हैं। सफल होने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता है। ऐसे लोग बहुत ही क्रिएटिव माइंड के होते हैं। ये बहुत बुद्धिमान होते हैं। इनकी बुद्धिमानी से लोग जल्दी इम्प्रेस हो जाते हैं। इनकी क्रिएटिविटी और इंटेलिजेंस इन्हें कैरियर में बहुत आगे लेकर के जाती है। दांतों में गैप वाले लोग दिखने में सुंदर और आकर्षक होते हैं। ये लोग बहुत हाईली क्वालिफाइड भी होते हैं। इनकी योग्यता ही इनकी निशानी मानी जाती है। गुड लक हमेशा इन लोगों के साथ रहता है। ऐसे लोग स्वभाव से बहुत बातूनी होते हैं। इन्हें बात करना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ये लोग किसी भी टॉपिक पर घंटों बात कर सकते हैं। अपनी बातों से ये दूसरों को जल्दी इम्प्रेस कर लेते हैं और यही इनकी खासियत भी होती है। दांतों के बीच गैप वाले लोगों को फूडी कहा जाता है। खाना इन लोगों की पहली पसंद होती है। इन्हें अलग अलग प्रकार के व्यंजन ट्राई करना काफ़ी पसंद होता है। इन्हें कुकिंग का भी बहुत शौक होता है और अपने घर पर भी ये लोग नए नए डिशेज ट्राई करते रहते हैं। ये लोग पैसों के मामले में बहुत लकी होते हैं। इन लोगों को आर्थिक तंगी से कभी नहीं गुजरना पड़ता है। हिसाब किताब के मामले में भी ये लोग बहुत पक्के होते हैं। ऐसे लोग अच्छे फाइनेंस मैनेजर बन सकते हैं या होते हैं। इन लोगों में गजब की एनर्जी होती है। किसी भी काम को यह पूरी ऊर्जा के साथ करते हैं और जीवन में एक बड़ा मुकाम हासिल करते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए जो कि सामुद्रिक शास्त्र से रिलेटेड थी। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।